हलो फ्रेंड्स डेनी क्लाशेज में आपका स्वागत है दोफ्तों हिंदी की क्लाशेज में हमने शब्द शुद्ध का टोपिक कंप्लीट कर लिया था आज हम वाक्य शुद्धी देखने वाले हैं वाक्य शुद्धी भी आपके एक्जाम के लिए काफी इंपोटेंट है गलत इसमें नहीं लगता क्योंकि पहले हमारा पड़ावा नहीं होता और हम बोलते भी वेसे ही हैं उसको गलत ही बोलते हैं केवल आपको इनको देखना है अच्छे से कि इस तरह से हम इनको बनाएंगे और इस तरह से यह बनते हैं शब्दों का बार-बार यूज करने से वाक परबंद करें सही है लेकिन दोस्तों इसमें संग्या समंदी गलती है संग्या का हमने दो बार यूज किया है जो गलत होगा बोजन बनाने की वेवस्ता करें गलत होगा या तो हम बोलेंगे कि बोजन बनाने की वेवस्ता करें या बोजन बनाने का परबंद करें बोजन बन परवत हराबरा हो गया तो यहां पर परवत लगाने कि आवशकता नहीं है अब विंध्यांचल हरा भरा हो गया इस तरह से सेंटेंस बनाएंगे हैं अब विंध्यांचल हरा भरा हो गया ध्यान दखना है यहां से सिधे सिधे प्रशन आपके आएंगे थोड़ा सा माइंड लगाना है कि किस तरह से इसको बनाएंगे मैं मंगलवार के दिन वरत रखता हूँ मैं मंगलवार के दिन वरत रखता हूँ तो दिन लगाने की क्या उशक्ता है यहां पे मैं मंगलवार को वरत रखता हूँ शुकरवार को वरत रखता हूँ सीधा बोल सकते हैं मैं मंगलवार के दिन गलत हो जाएगा यहाँ पे नाउन का परियोग कर रहे हैं बार बार वो गलत होगा केवल इस तरह से बोलेंगे मैं मंगलवार को वर्त रखता हूँ शुकरवार मंगलवार 20 तारीक जो भी है कुछ लोग बोलते हैं कि मैं 20 तारीक के दिन वर्त रखता हूँ तो ये भी गलत होगा मैं 20 तारीक क वर्त रखता हूँ इस तरह से हम इसको बनाएंगे अगला है भारत गुलामी की दास्ता से मुक्तुआ भारत गुलामी की दास्ता से मुक्तुआ देखने पर सही लग रहा है कि सही है लेकिन दोस्तों ये गलत है इसको हम इस तरह से बनाएंगे कि भारत गुलामी से मुक्तुआ या भारत दास्ता से मुक्तुआ दोनों एक ही बात हैं तो या तो भारत दास्ता से मुक्तुआ या भारत गुलामी से मुक्तुआ इस तरह से हम इसको बना कर चलेंगे अगला है दोस्तों कि समाज में अराजक्ता की समश्या बढ़ रही है समाज में अराजक्ता की समश्या बढ़ रही है तो अराजक्ता तो खुद में ही एक समश्या है तो यहां पे समश्या लगाने की जरूत ही नहीं है समाज में अराजक्ता बढ़ रही है इस तरह से हम इसको बना कर चलेंगे अगला है हमारे पास प्राते काल के समय घूमना चाहिए प्राते काल के समय घूमना चाहिए तो प्राते काल समय ही तो है तो इसमें समय लगाने की क्या हो सकता है प्राते काल को घूमना चाहिए साइकाल को गूमना चीए इस तरह से हम इसको बोलेंगे प्रातेकाल के समय यहाँ पे गलत हो जाएगा वहे रोज पानी से पोदो को सींचता है तो पोद्य तो पानी से शींचे जाएंगे वहे रोज पोदो को सींचता है इस तरह से हम इसको बनाएंगे वहरोज पोदो को सींचता है तुम गीता की पुस्तक पढ़ो गलत होगा तुम गीता पढ़ो गीता पुस्तक ही है सब को पता है तो गीता की पुस्तक पढ़ो बोलने से कोई अचीते नहीं इसका कोई मतलब नहीं है तुम गीता पढ़ो इस तरह से हम इसको बनाएंगे रेडियो की उत्पती किस ने की देखने में सही लग रहा है कि सही है रेडियो की उत्पती किस ने की लेकिन ये गलत होगा रेडियो की उत्पती किस ने की गलत होगा रेडियो का अविश्कार किस ने किया ये सही होगा रेडियो का आविश्कार किस ने किया कंस की हत्या क्रशन ने की थी ये भी आपको सही लग रहा होगा कि कंस की हत्या क्रशन ने की थी क्रशन जी ने कंस का वद किया था तो कंस का वद क्रशन ने किया था इस तरह से इसका बनेगा मेरे को कुछ याद नहीं हो रहा सर्वे नाम समंधी गलतियां है ये मेरे को कुछ याद नहीं हो रहा मेरे को नहीं मुझे होगा मुझे कुछ याद नहीं हो रहा अब जिनकी हिंदी कम जो हो रहा उनको तो सब सही लगेंगे ये लेकिन आपको इनको अच्छे से देख कर चलना है काफी important है exam में सीधे सीधे आपकी यहाँ पर आएंगे प्रशन पिता जी ने मुझे से कहा इस तरह से मैं इसको बना कर से लेंगे महादेवी वर्मा हिंदी की प्रशिद कवी थी काफी बार रिपीट होता है बार बार एक्जाम में आता है महादेवी वर्मा हिंदी की प्रशिद कवी थी गलत है महादेवी वर्मा हिंदी की प्रशिद कवी यत्री थी गाय का दूद्ध गरम पिना चाहता हूँ अब ये भी आपको सही लग रहा होगा सही है लेकिन दोस्तों ये गलत है गाय का गरम दूद्ध पिना चाहता हूँ ये सही होगा यहां पे सब लोग अपनी राय दें सब लोग अपनी राय दें ये भी गलत है सब लोग अपनी अपनी राय दें इस तरह से हम इसको बना कर चलेंगे अब जो मैं आपको बता रहा हूँ बार बार रिपीट होते हैं एक्जाम में आते हैं तो इसी तरह से आपको देखने हैं इनको और इसी तरह से बना कर चलने हैं हिंदी के लिए मैंने आपको बताई थी रागव परकास की बुक बेस्ट है तो रागव परकास बुक से पढ़ लें आप वहां से आपके काफी कुशन्स एक्जाम में मिल जाएंगे काफी repeat होते हैं रागो परकाश हिंदी के लिए बेश्ट बुका आप रागो परकाश पढ़ सकते हैं कृष्ण पितामबर धारन करते थे अब ये तो बिल्कुल सही लग रहा होगा कि कृष्ण पितामबर धारन करते थे सही है लेकिन दोस्तों ये पितामबर है यहाँ पे जो P में जो E की मातरा है वो छोटी E की मातरा गलत होगी यहाँ पे बड़ी E की मातरा होगी क्रिशन पिताम बर धारन करते थे तो जो P है इसमें E की मातरा बड़ी होगी मातरा समंदी गलतियां भी एक्जाम में आती हैं वाके शुद्धी में तो मात्रा समंदी संग्या सरवनाम समंदी सारी आपको गलतियों को देख कर सलना है और उसी तरह से आपको इनको करना है आपके रागव परकास में वाके शुद्धी समंदी सब कुछ मिल जाएगा प्रीवेस चेर्स के जो क्योशन्स आई हुए हैं वो भी आपको मिल जाएग इस तरह से ये बनेगा सच्ची वाले के कई करमचारीओं की ग्रिपतारी हुई इस तरह से सही बनेगा तो दोस्तों ये हिंदी के वाके शुद्धी हैं जो मैंने आपको बताए हैं अब इसमें जो और बाकी बस गए सारा सब कुछ में रागव परकास की जो बुक में दिया में और कमेंट बोक्स में मिल जाएगा वहाँ पर मैं आपको रागव प्रकास की बुक में जो जो वाके शुदी दिये गए हैं प्रीवेर सिर्फ के क्योशन्स दिये गए हैं वो सारा सब कुछ में आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं तो जल्द ही डेनिल क्लासेस का जरूर जोइन करें थैंक यू